हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं कोट्स फ्रॉम Julius Caesar और जैसा आप जानते हैं पिछले लेक्चर में हमने टेन इंपॉर्टेंट जो कोटेशंस हैं उनको डिस्कस किया था। आज के लेक्चर में भी हम टेन इंपॉर्टेंट कोट्स को हिंदी में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, लेक्चर इंपॉर्टेंट होने वाला है। Without wasting any time let's start. देखिए, एक बड़ी प्यारी सी कोट आती है, सीजर कहता है कैसियस से और ली गई है एक्ट थर्ड के सीन फर्स्ट से, और वो कहता है कि I am constant as the northern star, कि मैं अडिग हूँ, मैं स्थिर हूँ। किसकी तरह से? एज द नॉर्दर्न स्टार। जिस तरह से जो ध्रुव तारा होता है, नॉर्दर्न स्टार होता है, उसकी तरह मैं कांस्टेंट हूँ। Of whose true fixed and resting quality, fixed and resting quality, कि जिसकी एक ही क्वालिटी होती है और वो क्या होती है? फिक्स्ड, यानी जो अडिग होता है, जो निश्चल होता है, there is no fellow in the firmament, यानी उसके जैसा और कोई नहीं होता। There is no fellow in the firmament. और फ्रेंड्स, फर्मामेंट कहते हैं आसमान को, स्काई को। क्लियर? स्काई के लिए वर्ड आता है फर्मामेंट। सीजर कहता है कैसियस से, और एक्ट है थर्ड और सीन है फ्रेंड फर्स्ट। क्लियर? यानी सीजर कहता है कि मैं तुम्हारी तरह द्रवित होने वाला नहीं हूं। अगर मैं तुम्हारी तरह द्रवित हो गया होता तो ऐसे काम नहीं चलता, और मैंने किसी को द्रवित करने के लिए कभी प्रार्थना की होती और उसके समक्ष झुक गया होता तो मैं तुम्हारी अभ्यर्थनाएं जो हैं उनसे मैं अडिग हो गया होता। कहता लेकिन ऐसा नहीं है, मेरा जो दृढ़ निश्चय है वो अटल है, बिल्कुल ध्रुव तारे की तरह अटल है, जिसके जैसा आसमान में देयर इज नो फेलो, मतलब जिसके जैसा आसमान में कोई और तारा नहीं है, जो अचल रहता है, अडिग रहता है और अनगिनत जो प्रकाश बिंदु हैं वो जुड़े रहते हैं और वो चमकता है। क्लियर फ्रेंड्स? और इसके बाद एक और बड़ी प्यारी सी कोट आती है, बड़ी फैमिलियर सी, और you too brute then fall Caesar.
कि अरे ब्रूटस तुम भी, you too Brute then fall Caesar. और होता क्या है, <coughs> जब सीनेट में है तो सीजर को फ्रेंड्स असेसिनेट किया जाता है, सीजर को मार दिया जाता है पूरी एक कॉन्स्पिरेसी होने के बाद। और सीजर जब देखता है कि उनके, उसके जो हत्यारे हैं उसमें मारने वाला उसका दोस्त, जिसको वो बड़ा दोस्त समझता था, अपना हितैषी समझता था ब्रूटस को, वो भी उनमें शामिल है। क्योंकि जो पहला वार करता है वो करता है कास्का। सबसे पहले जो कास्का सीजर की नेक पे वार करता है, उसके बाद बाकी कॉन्स्पिरेटर्स आते हैं, बारी-बारी से वो स्टेप करते हैं, और लास्ट में जो स्टेप करता है वो करता है ब्रूटस। क्लियर? तब ब्रूटस कहता है कि, जो सीजर कहता है कि अरे ब्रूटस तुम भी, जब एक मित्र ही मारने लगे, मित्र ही चाकू लेके घोंपने लगे, तो फिर बचता क्या है? तो तब कहता है कि अरे सी, अरे ब्रूटस तुम भी, तब सीजर तुम्हारा जो पतन है वो तो निश्चित है, क्योंकि जब एक दोस्त ही, अ, हत्यारों में शामिल हो जाए फिर पतन से कोई नहीं बच सकता। और ये भी फ्रेंड्स जो कोट है वो एक्ट थर्ड के सीन फर्स्ट से कोट है। और ये याद रख लीजिएगा, कई बार क्वेश्चन बन जाता है कि फर्स्ट जो स्टेप करने वाला व्यक्ति होता है वो होता है कास्का, और जो लास्ट स्टेप करता है, लास्ट सबसे बाद में जो मारता है, चाकू मारता है सीजर को, वो होता है फ्रेंड्स ब्रूटस। क्लियर? तो चलो नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स सीजर की मृत्यु हो गई है और कॉन्स्पिरेटर्स को लगता है कि जो एक ऐसा व्यक्ति जो अत्याचारी था, जो टायरेंट था, जो कहीं ना कहीं, अ, अम्बिशियस था, कब्जा करना चाहता था रोम पर, उसकी हमने हत्या कर दी। तो सीजर की मौत के बाद सिन्ना चिल्लाता है और कहता है कि liberty, freedom, tyranny is dead, run hence proclaim, cry it about the streets. कहता है कि liberty, freedom, tyranny is dead.
लिबर्टी यानी आज़ादी, स्वतंत्रता, फ्रीडम आज़ादी, और टायरनी यानी अत्याचार, कि मुक्ति, लिबर्टी मुक्ति और फ्रीडम आपकी स्वतंत्रता और अत्याचार, ये सब क्या हो गए हैं, इन सब की हत्या हो गई है, ये सब अब मर गए हैं। और रन हैंस प्रोक्लेम, प्रोक्लेम कहते हैं फ्रेंड्स घोषणा करना, दौड़ो और घोषणा कर दो। क्या घोषणा कर दो? Cry it about the streets, चिल्ला चिल्ला कर जो रोम की गलियां हैं उन गलियों में, रोम की सड़कों पर जाओ, चिल्लाओ और सड़कों पर चिल्ला कर ये घोषणा कर दो कि जो मुक्ति, स्वतंत्रता है और अत्याचार है उसको हमने मार डाला है। क्लियर फ्रेंड्स? सिन्हा कहता है एक्ट थर्ड के सीन फर्स्ट में। और इसके बाद बढ़ते हैं और आगे ब्रूटस की एक प्यारी सी कोट आती है इसी एक्ट के इसी सीन में है। वो कहता है fates we will know your pleasure, fates कि अरे भाग्य, हमें तो तुम्हारा जो आनंद है हम उसको जानते हैं। क्लियर? हमें पता है तुम कहाँ आनंद मनाते हो। That we shall die we know. और आगे बड़ी प्यारी सी बात कहता है that we shall die we know, और हमें मर जाना है, हम जानते हैं हमें मर जाना है। टिस बट द टाइम, लेकिन फिर भी टिस बट द टाइम, और इस बात को जानते हुए भी जो समय है, एंड ड्रॉइंग डेज आउट, और जो दिन है वो हमारे नजदीक आ रहे हैं, हमारी ओर ड्रॉ हो रहे हैं। दैट मैन स्टैंड अपॉन, और फिर भी व्यक्ति है वो खड़ा हुआ है और किसकी प्रतीक्षा करता है? जो अंतिम समय है, मृत्यु है, उसकी प्रतीक्षा वो करता है। ब्रूटस एक्ट थर्ड Scene first. Clear? यानी जब सीजर की हत्या हो गई है, जो एंटोनी है वो दूर भाग गया है, पूरी तरह से बौखलाया हुआ है, पुरुष और महिलाएं और जितने भी लोग हैं रोम के, उनके चेहरे पर एक आश्चर्यजनक घबराहट है और वे सब चीख रहे हैं, वे सब चिल्ला रहे हैं। तब ब्रूटस कहता है कि fates we shall know, we will know your pleasure, कि अरे भाग्य हमें मालूम पड़ जाएगा, यानी हमें ये पता लग जाएगा कि भाग्य में हमारे क्या है, यानी भाग्य कहाँ आनंद बना रहा है हमें पता लग जाएगा। और दैट वी शैल डाई, और हमें मर जाना है, एक दिन हमें मरना है। 'Tis but the time and drawing days out then man stand. और मृत्यु जो मनुष्य है वो जिंदगी को लंबा खींचते हुए जो अंतिम समय है, जो मृत्यु है उसकी, उसकी वो प्रतीक्षा करता है। उसे पता है कि जो अंत है उसका वो एक दिन होना है, और वो किसकी प्रतीक्षा करता है? वो मृत्यु की प्रतीक्षा करता है। क्लियर फ्रेंड्स दोनों कोट? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स सीजर मर गया है। मरने के बाद उसकी जो डेड बॉडी है उसको देखता है एंटोनी, और डेड बॉडी देखने के बाद, सीजर की डेथ के बाद उसके जो शब्द हैं वो निकलते हैं थर्ड केस इन फर्स्ट से। वो कहता है, O mighty Caesar thou lie so low, कि अरे शक्तिशाली सीजर तुम किस प्रकार धूल में लेटे हुए हो, कि तुम धूल में लेटने के लिए नहीं थे मेरे मित्र, लेकिन तुम्हें मार डाला गया और तुम धूल में लेटे हो। O mighty Caesar thus thou lie so low. Clear friends? कि अरे शक्तिशाली सीजर तुम क्या इस तरह धूल में लेटे हुए हो। Are all thy conquest glories triumphs, are all thy conquest, कि जितनी भी तुम्हारी कॉन्क्वेस्ट थी, यानी जो तुम्हारी विजय थी, ग्लोरियस ट्रायम्फ्स थी, ग्लोरीज ट्रायम्फ्स, और जितनी भी तुम्हारी विजय थी, spoils shrunk to this little measure, वो सब स्पॉइल हो गई हैं। जो तुम्हारी विजय थी, जो तुम्हारा वैभव था, जो तुम्हारी सफलताएं थी, जो तुम्हारी गरिमाएं थी, वो सब सिमट गई हैं। And shrunk to this little measure.
श्रंक कहते हैं फ्रेंड्स सिकुड़ जाना, और सिकुड़ कर क्या हो गई हैं, सिकुड़ कर वो लिटिल मेजर मतलब थोड़ी सी हो गई हैं, छोटी हो गई हैं। क्लियर? एंटोनी कह रहा है after the death of Caesar. और अगर बात करें एक्ट थर्ड एक्ट की तो एक्ट थर्ड है और सीन जो है फ्रेंड्स फर्स्ट है। क्लियर? यानी अरे महान सीजर, तू तो इस तरह धूल में लेटा पड़ा है, दाउ लाए सोलो, धरती पर लेटा पड़ा है, मरा पड़ा है, तो क्या तेरी जो विजय पताकाएं हैं, जो तेरी विजय थी, जो तेरी गरिमाएं थी, जो तेरा वैभव था, वो सब सिमट कर अब छोटी हो गई है। क्लियर? वो आगे कहता है, O pardon me thou bleeding piece of earth. देखो होता क्या है फ्रेंड्स, जो सीजर की रक्त रंजित लाश पड़ी हुई है एंटोनी के सामने, तब एंटोनी कहता है ओ पार्डन मी, अरे मुझे माफ करना मेरे दोस्त, thou bleeding, bleeding piece of earth, अरे लहूलुहान प्राणी, अरे लहूलुहान सीजर, तुम मुझे माफ करना, that I am meek and gentle with these butchers, कि मैं ये जो बुचर्स हैं, ये जो कसाई हैं, उनको कसाई कह रहा है कि ये जो कसाई हैं जिन्होंने तुम्हारी हत्या की है, इनके प्रति मैं अभी भी क्या हूँ, मीक और जेंटल हूँ, यानी मैं अभी भी इनके प्रति विनम्र हूँ और सौहार्दपूर्ण हूँ, इसलिए मेरे मित्र मुझे माफ करना। Thou art the ruins of the noblest man. और जो एक नोबलेस्ट मैन है, यानी जो महान पुरुष है, तुम तो अब क्या हो, दाउ आर्ट द रुइंस, अब तो तुम अवशेष मात्र हो उस नोबलेस्ट मैन के, उस सबसे महान पुरुष के, उस सबसे कुलीन, उस सबसे सज्जन पुरुष के तुम अब अवशेष मात्र हो। That ever lived in the tide of times, कि जो कभी जिंदा रहा, किस पर जिंदा रहा, in the tide of times.
Tide कहते हैं फ्रेंड्स उतार चढ़ाव को, ज्वार भाटा को, यानी जिसे हम मौज कह देते हैं, समुद्र की जो मौज है, यानी ज्वार भाटा, समुद्र की लहरों का उतार चढ़ाव ऑफ टाइम, यानी वो जो स-, अ, समय की मौजें थी उन पर जो जिंदा रहा वो उसके क-, अब तुम अवशेष मात्र हो। क्लियर? एंटनी और एक्ट थर्ड और सीन फर्स्ट। क्या कहता है कि वो पार्डन मी, यानी जो सीजर की लहूलुहान लाश है उसके सामने खड़ा होकर एंटोनी शोक की जो भावनाएं हैं अपनी उनको व्यक्त करता है। हालांकि जो कैसियस है वो उसको बोलने देने के पक्ष में नहीं है। कैसियस चाहता है कि एंटोनी अब ना बोले, लेकिन जो ब्रूटस है वो कह देता कोई परेशानी नहीं है, जो कहना, जो इसको बोलना है वो बोल लो, लेने दो इसको। तो वो बता रहा है कि उन कारणों को आगे वो बताता है जिन कारणों से जो है, अ, सीजर की हत्या हुई। अब तब कहता है कि अरे रक्त में रंजित लाश, bleeding piece of earth, clear, अरे रक्त में डूबी हुई सीजर की लाश, तुम मुझे क्षमा करना क्योंकि मैं इन कसाईयों के प्रति अभी भी विनम्र और सौहार्दपूर्ण बना हुआ हूँ। और अब तो तुम वो व्यक्ति जो कभी इस समय की जो मौजें थी, समय की जो लहरें थी, उन पर कभी रहा और सबसे सज्जन व्यक्ति था, सबसे नोबल, सबसे सम्मानित कुलीन व्यक्ति था, उसके अब तुम खंडहर मात्र हो, अब तुम उसके अवशेष मात्र हो। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और अब आपको एक और फैमिलियर सी कोट मिल जाती है। ब्रूटस कहता है, चूंकि वो रोम वासियों के सामने बताता है कि एक्सप्लेन करता है कि मैंने जो सीजर है उसकी हत्या क्यों की, तब वो कहता है कि एज सीजर लव्ड मी, चूंकि सीजर मुझे प्यार करता था, आई वीप फॉर हिम, मैं उसके लिए रोता हूं। As Caesar loved me I weep for him, मैं उसके लिए रोता हूं। क्लियर? और आगे कहता है as he was fortunate I rejoice, और मुझे खुशी है, मैं आनंद मनाता हूं कि वो भाग्यशाली था। और it as he was valiant I honoured, honour him, as it as he was valiant और चूंकि वो वलाइंट था, चूंकि वो, अ, बहादुर था, आई ऑनर हिम, मैं उसका सम्मान करता हूँ, मैं सम्मान करता हूँ क्योंकि वह एक बहादुर व्यक्ति था। और आगे कहता है but as he was ambitious, main बात यहां कहता है कि as but as he was ambitious, लेकिन, लेकिन चूंकि वो एम्बिशियस था, चूंकि वो महत्वाकांक्षी था, इसलिए मैंने उसको मार डाला। आई स्ल्यू हिम। और फ्रेंड्स ये जो वर्ड है स्ल्यू, स्ल्यू है स्ले की सेकंड फॉर्म, स्ले माने होता हत्या कर देना, मार डाला, मार डालना, मर्डर कर देना किसी व्यक्ति का। और कब कहता है? एक्ट थर्ड के सीन सेकंड में कहता है। क्लियर? क्या कहता है कि मैं सीजर के लिए रोता हूं, एज सीजर लव्ड मी, क्योंकि वो मुझे प्रेम करता था, आई वीप फॉर हिम, मैं सीजर के लिए रोता हूं क्योंकि वो मुझे प्रेम करता था। मुझे इस बात की प्रसन्नता है, आई रिजॉइस, और किस बात की प्रसन्नता है कि ही वॉज फॉर्चुनेट, कि भाग्य ने उसका साथ दिया। एंड आई ऑनर हिम, मैं उसका सम्मान करता हूं। क्यों करता हूं? ही वॉज वलायंट, क्योंकि वो बहादुर था। और फिर भी आई स्लियो हिम, फिर भी मैंने उसको मार दिया। क्यों मार दिया? क्योंकि वो एम्बिशियस था, वो रोम के लिए खतरा था, इसलिए मैंने उसको मार दिया। बड़ी प्यारी लाइन है फ्रेंड्स। और एक चीज़ और है, इन लाइंस को आप, इनकी जो कई बार, अ, इनकी जो पंक्चुएशन मार्क है वो लगाने के लिए इन लाइंस में आ जाता है, तो पंक्चुएशन मार्क को बड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ हो सकता है इधर उधर हो गया हो, अब जो बुक में टेक्स्ट है उसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। क्लियर? और आगे एक फ्यूनरल स्पीच आती है एंटोनी की, एक्ट थर्ड के सीन सेकंड में ही। इन लाइंस के बाद आगे एंटोनी कुछ कहता है, बड़ी लंबी सी फ्यूनरल स्पीच है फ्रेंड्स। उस स्पीच में बड़ी प्यारी सी लाइन आती है और एंटोनी कहता है कि friends, Romans, countrymen, lend me your ears. Friends कि मेरे मित्रों, रोमन्स, अरे रोमवासियों, एंड कंट्रीमैन, अरे देशवासियों, लैंड मी योर ईयर्स, मेरी बात पर ध्यान दो, मेरी बात सुनो। क्लियर? संबोधित करते हुए कह रहा है, अरे दोस्तों, रोमन, रोमवासियों और देशवासियों, तुम मेरी बात पर ध्यान दो। I come to bury Caesar, not to praise him.
कि मैं जो आया हूं मैं सीजर की प्रशंसा करने के लिए नहीं आया हूं। तुम इस बात को मत सोचना कि मैं सीजर की प्रशंसा कर रहा हूं, सीजर मेरा दोस्त था, बल्कि मैं आया हूं सीजर को बैरी करने। बैरी यानी मैं उसको दफनाने आया हूं। और इसके बाद और बड़ी प्यारी सी बात कह दी है एंटोनी ने, और शायद William Shakespeare जैसे व्यक्ति इस बात को कह सकते हैं। वो कहता है कि the evil that man do lives after them. The evil की जो भी बुराई हम करते हैं, दैट मैन डू, जो भी बुराई हम करते हैं, लिव आफ्टर देम, वो बुराई हमारे बाद भी बनी रहती है। वो कहता है कि जो बुराई, जो भी बुराई जीवन में आदमी ने की है वो भी हमारी मृत्यु के बाद भी बनी रहती है। And the good is often interred with their bones. The good is of, often के लिए ऑफ यूज कर लिया राइटर ने, and interred with their bones. और जो भी अच्छाई होती है वो व्यक्ति की जो हड्डियां हैं उनको दफनाने के साथ ही वो ख़त्म हो जाती है। यानी जब कोई व्यक्ति अच्छा काम करता है तो उसकी अच्छाई उसकी मृत्यु के साथ ही ख़त्म हो जाती है, और जो वो बुराई व्यक्ति करता है वो बुराई उसकी मृत्यु के बाद भी जिंदा रहती है। यानी उसकी बुराई को लोग याद रखते हैं, उसकी अच्छाइयाँ उसकी मृत्यु के बाद ही खत्म हो जाती है। क्लियर फ्रेंड्स? तो एंटोनी की फ्यूनरल स्पीच है और सीजर की डेथ पर, और बात करें एक्ट थर्ड में है और सीन जो है सेकंड है। बहुत प्यारी सी लाइन लगती है। दो जगह से देखिए कोट आ सकती है आपको, इसी कोट से इन चार लाइन में से ऊपर की दोनों लाइन बड़ी फेमस है। Friends Roman countrymen lend me your ears, I come to bury Caesar not to praise him. और फिर ये नीचे वाली भी आ सकती है। बहुत प्यारी सी लाइन ये भी बन पड़ी है। The evil that men do live after them and the good is often interred with their bones. तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। और इसी फ्यूनरल स्पीच से एक कोट और प्यारी सी बनती है, जब एंटोनी कहता है कि O judgement thou art fled to brutish beast. O judgement, अरे न्याय, thou art fled to brutish beast.
तुम्हारी जो आर्ट है वो तो ब्रूटिस बीस्ट यानी जो खूंखार पशु हैं उनके पास चली गई है। यानी अरे न्याय, तुम तो जो ब्रूटिस बीस्ट है उनके पास चले गए हो, जो खूंखार पशु हैं उनके पास तुम चले गए हो। अरे न्याय, तुम तो खूंखार पशुओं के पास चले गए हो। And man have lost their minds, और जो मनुष्य है उसने अपना जो तर्क है, अपना जो दिमाग है, अपनी जो बुद्धि है उसको नष्ट कर दिया है। क्लियर? यानी मनुष्य ने अपना मनुष्य का विनाश हो गया है, उसकी बुद्धि खराब हो गई है, और जो न्याय है वो जो खूंखार पशु है उनके हाथों में चला गया है। क्लियर फ्रेंड्स? एंटोनी और एक्ट थर्ड का सीन सेकंड। आगे बढ़ते हैं, एक और बड़ी प्यारी सी कोट है। एंटोनी कहता है, for Brutus as you know was Caesar's angel. For Brutus की जो ब्रूटस है, क्लियर, यानी जो सीजर की डेड बॉडी है, देखिए क्या बैकग्राउंड है, सीजर की डेड बॉडी है, एंटोनी बड़ी सावधानी से उस डेड बॉडी के साथ एक एक कदम वो बढ़ता है और जो साजिश करता है उनकी प्रशंसा करता है, और प्रशंसा करने के साथ साथ वो लोगों को जो देशवासी है उनको एक एक हकीकत वो बताता रहता है। और जो सीजर को एम्बिशियस कहा, ब्रूटस कहता है कि सीजर एम्बिशियस था इसलिए मैंने उसकी हत्या कर दी, तो उस एम्बिशियस जो कहा था ब्रूटस ने, उस बात का ये खंडन करता है। क्लियर? और बड़ी बुद्धि से, बड़े दिमाग के साथ वो इस बात को खेलता है, लोगों की भावनाओं के साथ। तो वो कहता है for Brutus as you know was Caesar's angel, कि ब्रूटस तो क्या था, वो सीजर का एंजल था। यानी ब्रूटस एज you know वो सीजर्स एंजल, यानी ब्रूटस सब लोगों को मालूम है कि जो सीजर को बड़ा प्यारा था, कौन? ब्रूटस। जज ओ यू गॉड्स, और अरे देवताओं तुम जज करो, अरे देवताओं तुम न्याय करो, how dearly Caesar loved him.
How dearly Caesar loved him, कि कितने प्यारे तरीके से सीजर ने उसको प्रेम किया था, ब्रूटस को प्रेम किया था। क्लियर फ्रेंड्स, एंटोनी की लाइन है, एंटोनी कहता है, और एक्ट थर्ड के सीन सेकंड में कहता है। क्लियर? तो टेन कोट्स थी वो हमने आज डिस्कस की, टेन इससे पहले लेक्चर में डिस्कस कर दी, और जितनी भी इंपॉर्टेंट कोट्स हैं मुझे लगता है शायद अगले लेक्चर में कंप्लीट हो जाएंगी। और फ्रेंड्स हाँ, जो पिछले दो लेक-, अ, हमारे प्लेस थे एंटोनी क्लियोपेट्रा और मिडसमर नाइट ड्रीम, उनके मैं एक्चुअली चाह रहा हूँ आपको एक एक उनका जो MCQs हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनका एक एक लेक्चर और दे दूँ। उसके बाद आपको जो, अ, मास्टर वीडियोस हैं इन दोनों तीनों प्ले के, ये आपको अवेलेबल करा दिए जाएंगे। मैं कल कमेंट्स देख रहा था, आप लोगों के कुछ कमेंट्स थे मास्टर वीडियो को लेकर। और देखिए पिछले संडे बड़ा बिजी रहा शेड्यूल, चाह रहा था लाइव आना लेकिन पॉसिबल नहीं हो पाया। और कल संडे है, फिर आपसे मुलाकात होती है कल शाम को। कोशिश रहेगी कि लाइव जो हमारा सेक्स-, सेक्शन हो वो हो। और आप चाहते हैं कि नहीं चाहते कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। अगर चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं कोशिश करूंगा किसी ना किसी टाइम थोड़ा सा आपको लाइव आने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। और अभी तक Million Minds English ऐप पे अगर आप नहीं आए हैं तो उस ऐप को इंस्टॉल कीजिएगा और उसमें जो एमसीक्यू सीरीज चल रही है उससे अपनी प्रैक्टिस को आप कंटिन्यू रखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पे आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। And now thanks for watching this video.